दोस्तों, अगर आपके भी गाल अंदर को पिचके हुए हैं, धसे हुए हैं, बहुत कुछ खाते पीते हैं लेकिन सेहत को नहीं लगता, वजन नहीं बढ़ता, चेहरे भी जो है उसको भी पोषक तत्व नहीं मिलते हैं, चेहरा अंदर को धस चुका है, आपकी सारी पर्सनैलिटी फीकी हो चुकी है और आप कम उम्र में ही बूढ़े नज़र आने वाले हैं, तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है पिचके हुए गालों को फुलाने के लिए। आज की वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ आठ ऐसे घरेलू उपाय जिनको करने से जल्दी ही आपके गाल सुंदर हो जाएंगे, मोटे पिचके हुए गाल बाहर निकल आएंगे और आपकी पूरी पर्सनैलिटी चेंज हो जाएगी। दोस्तों पहले नंबर पर बात करते हैं मेथी के दाने। गोल मटोल गाल पाने के लिए मेथी के दानों का आप इस्तेमाल करें, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन चेहरे की ढीली पड़ी स्किन में टाइटपन लाने का काम करते हैं, यानी आपके जो गाल लटक गए हैं उसको टाइट करने का काम करते हैं। मेथी के दानों का इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना है, रात को इनको भिगो कर रख देना है, फिर सुबह उठकर इसका पेस्ट गालों पर लगाना है। जब ये पेस्ट पूरी तरह सूख जाए तो गुनगुने पानी से धो लें। कुछ ही दिनों में आपको अपने पिचके हुए गालों में फ़र्क दिखाई देने लगेगा। दूसरे नंबर पर दोस्तों सेब, सेब के पेस्ट से पिचके हुए गालों को आप गोल मटोल सुंदर बना सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सेब काट करके इसका पेस्ट बना लेना है। इस पेस्ट को रोजाना आपको सुबह चेहरे पर कम से कम 20 मिनट तक लगाकर रखना है, फिर साफ पानी से, ठंडे पानी से इसको धो लेना है। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपके पिचके हुए गाल धीरे-धीरे फूलना शुरू हो जाएंगे, चेहरा लाल टमाटर जैसा होना शुरू हो जाएगा। मालिश भी दोस्तों आप कर सकते हैं। चेहरे की मसाज करने से गालों की जो मांसपेशियां होती हैं उनमें रक्त का संचार अच्छे से होता है और पिचके गाल धीरे-धीरे फूलने लगते हैं। तो सरसों का तेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं मालिश करने के लिए। गालों को सुंदर बनाने के लिए रोजाना सरसों का तेल या फिर बादाम के तेल की मालिश पाँच मिनट तक गालों पर करनी चाहिए। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपके चेहरे और गालों के साइज में आपको फ़र्क दिखने लगेगा। जैतून का तेल भी बहुत उपयोगी होता है। जैतून का तेल त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। इस तेल से गालों की मसाज करने से नेचुरल तरीके से आपका चेहरा मोटा होने लगता है। रोजाना एक चम्मच जैतून के तेल से आपको चेहरे की मालिश हल्के हाथों से करनी चाहिए। इससे भी अच्छी बात दोस्तों ये है कि जो ध्यान देने वाली बात है वह है आपको अपनी नींद पूरी करनी है, खूब सोना है और खूब पानी पीना है। मोटे गाल पाने के लिए, सुंदर गाल पाने के लिए आपको अपने शरीर को आराम देना है, पूरे शरीर को आराम देना है, जिससे आपके चेहरे की मांसपेशियों को भी आराम मिलेगा, उन पे चेहरों पे पोषक तत्व पहुंचेगा। इसके लिए आप खूब सोएं, खूब सारा पानी पिए। दिन में कम से कम आठ से बारह गिलास पानी आपको जरूर पीना है और आठ से दस घंटे की नींद आपको लेनी है। इससे आपको अपने चेहरे पर, आपके चेहरे की सुंदरता पर आपको फ़र्क दिखाई देने लगेगा। दोस्तों एक एक्सरसाइज मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये भी आप जरूर समय रहते रहते इसको भी आप करें। ये उपाय जब बता रहा हूँ मैं, गोल मटोल गाल पाने के लिए आपको कम से कम एक मिनट तक गुब्बारे की तरह अपने गालों को फुला कर रखना है। इस प्रक्रिया को आपने पूरे दिन में 3 बार कम से करना है, मतलब आपको गुब्बारे की तरह गालों को फुलाना है और कम से कम 5 मिनट तक रखना है, फिर धीरे-धीरे सांस छोड़नी है, फिर फुलाना है, फिर 5 से 7 मिनट के बाद सांस छोड़नी है। ऐसा पूरे दिन में आपको 3 बार एक्सरसाइज करनी है। रोजाना अगर आप ये करते हैं तो कुछ ही हफ्तों में आपको अपने गाल फूले हुए दिखाई देने लगेंगे, आपको अपनी पर्सनैलिटी में फ़र्क दिखाई देने लगेगा। दोस्तों ग्लिसरीन, गुलाब जल और ग्लिसरीन को मिलाकर आपको उसका मिश्रण बना लेना है। इस मिश्रण को रोजाना अपने गालों की मसाज करनी है इस मिश्रण से, इससे भी आपका जो है चेहरा फूलने लगेगा, परफेक्ट शेप में आने लगेगा। और आखिरी में बात करते हैं दोस्तों, दूध पीना बहुत ज़रूरी है। दिन में 2 बार आप दूध का सेवन करें। आप चाहे तो इसमें 2 केले मिलाकर भी, 1 गिलास दूध में आप 2 केले मिलाकर भी इसका शेक बनाकर पी सकते हैं, या फिर 2 केले वैसे ही खाने के बाद ऊपर से गुनगुना दूध पी सकते हैं। इससे आपको पोषक तत्व मिलेंगे, पिचके गालों को फूलने में मदद मिलेगी, पूरा चेहरा तो फूलेगा ही फूलेगा, पूरे शरीर का वजन भी बढ़ेगा। इसके साथ दोस्तों मैं आखिरी में आपको जाते-जाते एक टिप्स देना चाहूँगा। अगर आप चाहते हैं कि ये उपाय करते हुए आपको और भी ज़्यादा अपने चेहरे को बूस्ट करना है, अपने वजन को बूस्ट करना है, वेट गेन अच्छे से प्राप्त करना है आपको, तो आप सेहत विन आयुर्वेदिक कैप्सूल का सेवन करें दोस्तों। ये बहुत ही ज़्यादा, इसमें इतने सारे पौष्टिक तत्व होते हैं, शुद्ध प्राकृतिक जड़ी बूटियों से बनी है, जो आपके चेहरे के लिए, आपके शरीर को ताकत देने के लिए, आपके वजन को बढ़ाने के लिए जो पोषक तत्व, जो प्रोटीन आपको चाहिए, इसमें भरपूर कूट-कूट मात्रा में भरा हुआ है, वो भी आयुर्वेद के रूप में, जड़ी बूटियों के रूप में, जिससे आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा, चेहरे की सुंदरता भी बढ़ेगी, शरीर भी बलवान बनेगा, ताकत आपको मिलेगी, सेहत बनेगी और चेहरा आपका खुद ब खुद मोटा, गोल मटोल, लाल टमाटर जैसा हो जाएगा। तो आप चाहे तो सेहत विन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी दोस्तों मैंने जो आपको उपाय बताए ये आप जरूर करते रहिए। मुझे पूरी उम्मीद है आपकी पर्सनैलिटी चेंज होगी, आपके चेहरे की सुंदरता बढ़ेगी। धन्यवाद दोस्तों।